ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वावत है। और हमाँ को बताएंगे कि जियुतिश विज्ञान क्या है। जियुतिश क्या है। अज्यात को ग्यात करने की विद्या ही जियुतिश है। अज्यात को ग्यात करने की विद्या जियुतिश है। जियोति यानि की प्रकाश जिसका कार्य अंधकार को समाप्त कर अद्रिश को द्रिश को द्रिश्ट बनाना है उसे ही जोतिश कहते है भुषिस के अंदेरे में छपी घटनाओं के घटने से पुर्व ग्याद करना यही है जोतिश आपके भागे में काया है यही बतलाता है जोतिश अभी सबसे परीवाद तो यह है कि जोतिश क्यूं उप्योवी है जब आपको सम्भावित घटना करम का अनुवान होगा तो निश्य ही उस घटना जिन दुखत कष्ट प्रद हो सकता है तो जब कष्ट प्रद और दुखत होगा तो उस दुख को उस कष्ट को कितना कम किया जा सकता है यही जोतिश का फायदा है यह फिर नही ऐस क्ष्ट कम हो सकता है यह नहीं दुख कम हो सकता है तो मेंटली प्रेपैरत हो ही सकते है जोतिश का आधहार क्या है सु्र्य प्रवांचल में आकर चादर हटा कर चराचन में चेतनता, सक्रियता और जीवन दाइनी प्रकास चतुर्दिक सश्चता उपस्तिती से अवगत कराता है सुर्द के अस्ताचल गामी होने के बाद अंधेरे का कुहासा धरा पर काला शामियाना तान जाता है अद्रिश कालिवा भरी स्याही फैल जाने के बाद चंद्र, मंगल, बुद्ध, शुक्र और ग्रह ये जो ग्रह हैं इनके बारे में बताता है जोतिश सारे के सारे ग्रह हमने तीन-चार बताएं शतिपुर्ण, मानसिक अफसात, शारिक पीरादाई, कूप परिणामन से सुरक्षा और प्रतिकार के ससक्त उपाए भी जोतिश से किये जा सकते हैं माँ भारत के काल में शबून, अंग फड़कना, स्वपन, प्राकर्टिक संकेत पांच वर्स में अधिक जोतिश तिन विद्धाओं में जिनने सिदान, सहिता और हो रहा है अथर बेद यानि अने ग्रंथों में इसका उलेक मिलता है जोतिश अति प्राचीन और प्राविज्ञान मानवी कौतुखल का सास्त्र है इसके सहिता गज बीज सुत्र अथर बेद में अने ग्रंथों और अने ग्रंथों में है सहिता सास्त्र पांच सुपांच इस्विपूर वरा मिहिर ब्रियत सहिता से बहुत प्रसिद हुआ है सहिता में मानव जीवन के समस्याओं और उनके निराकरण का विशे पूरी तरह से उलेक किया गया है वास्तू, मुहुरत, पशू, पच्छी तरह मानव के शरीर, प्रकृति, संकेत, क्रिशी, वर्षा, आकाशी लक्षन, व्रिट शियादी की जानकारी, विपूल, तथ्यात्मक स्टिक अनुपद है एकदम करेक्ट कैलिप्लेशन करके जियोतिश में बताया गया है जिसमें हमारे सास्तों में जो लेकिया गया है, जो वरा मिहीर में जो लिखा है जोतिश जीवन को सफल, सुखत और समस्या की निराकरण या समाधान का स्रिष्ट माध्यम है या आकाशिय तारा मंडलों पर आधारित गुर्ण गनितिय सिद्धानतों का सास्त्रे या समाधान का स्रिष्ट माध्यम है आप इसको शौट में यह कह सकते हो कि जो तीश समाधान का स्रिष्ट मानव है, माध्यम है जो आकासिय तरा मंडलों पर आधारेज गुड़ गरितिय से धानतों का सास्त रहें तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंडे दिशिए धन्यवाद